हेलो फ्रेंड, मेरा नाम है Soyab Bloch और आप देख रहे हैं Soyab colours ideas. तो दोस्तों, अभी गर्मियों की सीजन स्टार्ट हो गई, यानी कि एकदम हीट वेव स्टार्ट हो गया है। तो हीट की वजह से क्या हो रहा है, जो हमारा होम है यानी कि जो हमारा घर है वो बिल्कुल ही गर्म हो रहा है, जिसकी वजह से हमारी सीलिंग भी है काफी ज्यादा हीट हो जा रही है। तो हम लोग जैसे ही हमारे बेडरूम या फिर रूम के अंदर पंखा स्टार्ट करते हैं या फिर एसी स्टार्ट करते हैं तो काफी ज्यादा गर्म हवाएं फेंकने लगता है, जिसकी वजह से हमें घर में अच्छा नहीं लगता है। तो इसका हम लोग क्या उपाय करेंगे और कौन सी प्रोडक्ट लगाने वाले हो, मैं आपको video में आगे बताने वाला हूँ। तो video को एंड तक जरूर से देखना और अगर आप लोगों को video पसंद आए तो please like share and subscribe करना। तो चलो video फटाफट स्टार्ट करते हैं।
तो आप लोग देख सकते हो ये हमारे पास सीलिंग है, आप लोग देख सकते हो इस पर टाइल्स नहीं लगी हुई है, आरसीसी के यानी कि सीमेंट का इस पर प्लास्टर हुआ है, जो हम लोग चिकना प्लास्टर करते हैं इस तरह का प्लास्टर हुआ है, आप लोग देख सकते हो। और अगर टाइल्स पर भी आप इसको अप्लाई कर सकते हो, वो भी मैं आपको बताने वाला हूँ। अगर कुछ भी आपका धूल मिट्टी या फिर कचरा है तो हमें इसको अच्छे से सफाई करना है, या तो झाड़ू मारकर या फिर वाटर से। तो मैंने वाटर से सफाई की, आप लोग देख सकते हो। इसके बाद मैंने Asian Paint का स्मार्ट केयर डैम प्रूफ लिया है, आप लोग के सामने देख सकते हो 20 लीटर की बाल्टी है Asian Paint स्मार्ट केयर, और इस पर 8 साल की गारंटी और 10 डिग्री हमारा तापमान कम करता है। और ये 7500 की मुझे गुजरात में मेरे शहर में मिला। आपके शहर में थोड़ा बहुत भाव का फर्क ऊपर नीचे हो सकता है। तो हमें इसको क्या करना है, फर्स्ट कोट के लिए हमें 20 लीटर में से 10 लीटर माल निकाल लेना है, जिसमें हम लोग पानी ऐड करेंगे, 4 से 3 लीटर पानी ऐड करेंगे और उसको अच्छे से मिक्सिंग करेंगे। और कम से कम आपका ये 8 साल तक कंपनी इसको गारंटी दे रही है, 8 साल तक निकलने वाला नहीं है। और इसकी वाइटनेस भी काफ़ी ज़्यादा अच्छे से हम लोग को मिलने वाली है। फिर हमने जैसे ही उसको मिक्सिंग किया, 10 लीटर माल आप लोग ने देखा, उसके बाद हम लोग इसको रोल की सहायता से अप्लाई कर रहे हैं, आप लोग देख सकते हो। आप भी इसी तरह से अप्लाई करना है। हमें एक्सटर्नल रोल लेना है, जो बाहर की दीवार के लिए हम लोग रोल लगाते हैं वो वाला हमें रोलर लेना है और उससे ही हमें अप्लाई करना है। अगर आप लोग इसको मजदूरी में करवा रहे हो लेबर के पास या फिर कोई पेंटर कॉन्ट्रैक्टर के पास, तो इसका चार्ज जो एक कोट का 3 रुपया लेगा। हमें इस पर 2 कोट अप्लाई करना है, यानी कि आपसे 6 रुपया लेबर चार्ज पर आप उसको कॉन्ट्रैक्ट दे सकते हो। विथ मटेरियल काफ़ी महंगा पड़ जाएगा, तो आप उसको मटेरियल खुद अपने से प्रोवाइड अप्लाई करवा दीजिए, यानी कि आप उसको खरीद कर दे सकते हो, तो आपको काफ़ी बहुत सस्ता पड़ेगा। 20 लीटर की बाल्टी हमें पड़ी है 7,500 की, आपने देखा 7,500 रुपये की। आपके शहर में थोड़ा बहुत फ़र्क रह सकता है। और हमें 20 लीटर में कितना स्क्वायर फीट ये हमारा एरिया कवरेज होगा, तो हम लोग अगर 2 कोट लगा रहे हैं तो कम से कम 500 550 स्क्वायर फीट के आसपास हमारा एरिया कवर हो जाएगा। अगर हम लोग 3 कोट लगा रहे हैं तो 350 या फिर 400 स्क्वायर फीट के आसपास हमारा एरिया कवर हो जाएगा।
तो आप लोग देख सकते हो हमने फर्स्ट कोट लगा दिया है। सुबह के वक्त हमने लगाया था ताकि मारने में भी दिक्कत ना होए और अच्छे से हमारा पकड़ भी कर ले। उसके बाद जो भी आपकी इसमें दरार है या फिर तिराड़ है, उसमें हमें वाइट सीमेंट या फिर क्रैक सील अप्लाई करना है ताकि साथ साथ हमारा ये वाटर प्रूफ भी बन जाए, यानी कि हमारी वाटर प्रूफिंग भी अच्छे से इसमें हो जाएगी। ये डैम प्रूफ है, इसीलिए इसमें लीकेज की भी समस्या बिल्कुल ही नहीं होने वाली है। और अब हम लोग दूसरा कोट अप्लाई करेंगे। जो हमने माल एक्स्ट्रा रखा था वो वाले में माल में हम लोग एक या दो लीटर पानी ऐड कर कर हम लोग इस पर दूसरा कोट अप्लाई करेंगे। वो भी हमें रोलर से अप्लाई करना है ताकि अच्छे से हमारा माल एकदम से चढ़ जाए। आप लोग देख रहे हो। और अगर दोस्तों video पसंद आई हो तो please like share and subscribe जरूर से करना। अगर आपका कोई भी सवाल है तो आप मुझे कमेंट में पूछ सकते हो, मैं आपको रिप्लाई उसका हंड्रेड परसेंट मिल जाएगा। मैंने आपको सारी जानकारी बता दिया कितना स्क्वायर फुट काम मिलेगा, क्या कुछ एवरेज है। और अभी हमारा फाइनली दो कोट हो गया, ये दो कोट ही काफ़ी है। आप लोग देख सकते हो आपके घर के कम से कम ये 10 डिग्री या 12 डिग्री आराम से टेम्परेचर कम कर सकता है। तो video अच्छी लगी हो तो please like share and subscribe करना। मिलते हैं दूसरी।